84 विदानसभा सेत्र में पूर्वसांसर ताराचन बगोरा के निरततों में 360 कीमी यात्रा का हुआ समापन देश की आनबान सान के लिए कोंग्रेस पार्टी का हर्व एक कार्य करता समर्पी थे उक्त उदगार रास्तान सरकार के राज्यमंत्री डॉक्टर जंकर यादव ने 84 विदानसभा सेत्र में राहुल गांदी की ओर से देश भर में निकल रही बारत जोडो यात्रा के समर्थन में पूर्व सांसा ताराचन बगोरा की ओर से निकलने वाली वागर जोडो यात्रा में बत्तोर मुख्य अदितिक कहा काय क्रम में पूर्व सांसा ताराचन बगुरा ने कहा कि वर्तमान में भाजपा की तानासाई राज के चलते हर वर्ग परेशान है एसे में लोगतंत्र का भी बविश्य खत्रे में है जिसका सबसे बड़ा नुक्सान आने वाली यूवा पिडिको होगा बगुरा ने कहा कि देश को कॉंग्रेस पार्टी ने नेत्रत्व दिया और देश ने जो तरक्की करिये वो बूतों न भविश्य को यह कर पाएगा इसलिए बविश्य को सुरक्षित रखने के लिए देश को कॉंग्रेस पार्टी को आने वाले समय में समर्थन देकर आगे लाना पड़ेगा कॉंग्रेस पार्टी के राष्टी नेता राहूल गांधी की ओर से देश बर में भारत जोडो यात्रा निकाली जा रही है उसके समर्थन में 84 विदान सबा सेत्र में अखिल भारती कॉंग्रेस पार्टी के पूर्व सचीव एवं पूर्व सांसत तारचन भगोरा दुआरा वागर जोडो यात्रा निकाली गई जिसका मंगलवार देर साम को समापन हुआ दिसरे चल्ड की यात्रा के दुसरे दिन मंगलवार को यात्रा करा वाड़ा से सुरू हुई जो गड़ा वाट्रेस वर नानोडा दंबोला सिमर वाड़ा होते हुए पीट इस्तित अत्ति प्राचिन महादे मंदिर में पीट सलारेश्वर पहुंची जहां पर वागर जोड़ यात्रा का समापन हुआ